फ्रेंट्स सपने में साप का देखना अलग-अलग अर्थ होता है कई बार ये अत्यांत सुब होते हैं और कई बार असुब आईए हम आपको बताते हैं सपने में किस किस तरह से साप को देखना सुब होता है और किस किस तरह से साप को देखना असुब होता है तो अब हम आपको बता दें सपने में बार बार सांप का आना कैसा माना गया है सोब्या असुब सपने में सांप का काटना यदि आपको इस तरह के सपने आते हैं तो आपको भायवीत होने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि साप का काटने का मतलब काटे गए जगए से सफलता है सपने में साप और नेवले की लड़ाई देखना अच्छे संकेत नहीं है ए सपना आपके लिए संकेत देता है यदि सपने में साप और नेवले की लड़ाई देखते हैं तो इसका मतलब है कि आप भवेश में किसी कानूनी मामले में पढ़ सकते हैं, कोट से जल्दी आपको कोई नोटिस आ सकता है। सपने में साप को मारने का क्या आर्थ होता है। धार्मिक ब्याक्खा के अंसार सपने में अगर आप सांप को मारते हैं तो इसका मतलब आप अपने सत्रू पर विज़ई प्राप्त करते हैं काला सांप अमीर सत्रू को दिखाता है सफे सांप का मतलब कमजोर सत्रू या आपका पडोसी सुनस्चित करें कि आप भविस में किसी ऐसे ब्यक्ति से धोका ना खाएं जिस पर आपको भरोसा है सपने में सांप को देखना रात मैं सोते समझे अगर सपने में आपको सफे देया सुनेरा या चमकीला सांप नजर आए तो यह भी किसमत खुलने का इसारा होता है और यह भी कहा जाता है कि पूरवजों का आसीरवाद मिलेगा सपने में अगर साप आपको कहीं जाते हुए दिखाई दे या आपको देखकर छुप जाए तो समझ लेना कि पिर्त्र देव आपकी रक्षा कर रहे हैं काले नाग को सपने में देखना सपन सास्त्रों के मताबक अगर आप सपने में कोई काले नागनागन का जोड़ा देख लें तो इसके बहुत सबसंकेत होते हैं ऐसा कहा जाता है कि ये आपकी किसमत खुलने का ऐसारा होता है ऐसा सपना दिखाई दे तो समझ जाईए कि आपकी कोई दिली तमना पूरी होगी तैसे ही रोजाना सब असुक संकेत जानने के लिए हमारे चैनल एसवाई भक्सियाग्टा को जलब जलब सब्सक्राइब कर लें लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें अच्छाइब कर दोस्तों के साथ शेयर करें